दो हफ्ते पहले केपी में एक वीडियो वाइरल हुई जिसमें देखा जा सकता था के आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चे मिलिटरी वैन के सामने खड़े एहतजाज कर रहे हैं उस वक्त ये तो पता ना चल सका के आकर इस एहतजाज की वज़ा क्या है लेकिन वीडियो में ये देखा जा सकता था के मिलिटरी पुलिस के एहलकार इन बच्चों को धके दे कर वैन के सामने से हटने का कह रहे हैं और इनके हाथ से मुबाइल फॉन भी छीना जा रहा है जिस में वीडियो रिकॉर्ड की जा रही थी अब इस हवाले से तफसिलात सामने आ गई हैं और असल मौमला भी सामने आ गया कि ये बच्चे किस कॉलेज स्कूल के थे किस इलाके से थे और इनके एतजाज करने की वज़ा क्या थी ये मौमला आर्मी पबलिक स्कूल जट्याल के एक इलाके का था जहां पर तलबा एतजाज करने के लिए सड़क पढ़ाए तो उधर से आर्मी की एक वैन आ रही थी जिसे तलबा ने एतजाज के दौरान रोक लिया तलबा की जानब से एतजाज की वज़ा ये बताई गई कि हमारे वो टीचर जो 15-15 साल से हमें यहां अपॉइंट किया जा रहा है जिस पर तलबा सरापा एतजाज हो गए कि 15-20 साल की सर्विस का कोई हया नहीं किया गया या कम अजब कम पहले उन्हें वार्निंग दी जाती कोई टाइम दिया जाता या वज़ा ही बता दी जाती के उन्हें टर्मिनेट कूँ किया जा रहा है जिस पर तल्बा इतिजाज करने के लिए आए तो मिलिटरी पुलिस रास्ता क्लियर करवाने के लिए तल्बा के सामने खड़ी हुई यहां बहस हुई जिसके नतीजे में मिलिटरी पुलिस के अहलकारों ने कुछ तल्बा को धके देकर पीछे हटने के लिए कहा और उनका मु पंजाब चाने एक मतालबा केमरे पर रिकार्ड करवा रहा है